Hello friends, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं सगुण भक्ति काव्य परंपरा का विवेचन दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर आपको अपने बोर्ड एग्जाम में किस तरीके से लिखना है, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। और ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम 2016 और 2018 में पूछा जा चुका है। उसके बाद 2022 में भी ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। थोड़ा सा क्वेश्चन जो होता है वो डिफरेंट करके पूछता है और ये ट्वेंटी मार्क्स का है, इसलिए यहाँ पे तो पहले हम लिख देंगे कि हाँ दोनों के बीच में अंतर, उसके बाद तो हमें फिर से वही विवेचना जैसे करते हैं उस तरीके से ही करना पड़ेगा। तो इस तरीके से इसका आंसर लिखना है आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको एक इंट्रो बोले या फिर भूमिका, उसके तौर पे आपको लिखना होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको लिखना है कि इसके बारे में, सगुण भक्ति धारा के बारे में आप लिखेंगे, जिन भक्तों ने ईश्वर को अवतार लेने वाला मानकर उनकी उपासना की उन्हें सगुण भक्त कहा गया। उसके बाद पैराग्राफ को चेंज करते हुए सगुण भक्ति शाखा के दो शाखा हैं। सगुण भक्ति शाखा कितने शाखा हैं? तो दो, राम भक्ति शाखा और कृष्ण भक्ति शाखा। उसके बाद राम भक्ति शाखा लिख के आपको यहाँ पे एक हेडलाइन बनाना है, एक पॉइंट बनाते हुए, और उसके बाद यहाँ से लिखना है, विष्णु के अवतार के रूप में अयोध्या के राजा दशरथ के पुत्र राम की उपासना करने वाले भक्त कवियों को राम भक्त कहा गया है। उसके बाद आपको दूसरा हेडलाइन डालना है कि कृष्ण भक्ति शाखा, जिन भक्त कवियों ने विष्णु के अवतार के रूप में कृष्णा यानी कृष्ण की उपासना को अपना लक्ष्य बनाया है वे कृष्ण भक्ति शाखा या कृष्ण काव्य धारा के कवि कहलाएं। कृष्ण काव्य धारा के प्रतिनिधि कवि कौन है? तो सूरदास जी माने जाते हैं। और राम भक्ति शाखा में आप लिख दीजिएगा कि तुलसीदास जी इसके प्रतिनिधि कवि हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे पैराग्राफ चेंज करना है, लिखना है सगुण भक्ति काव्य धारा की विशेषताएं या प्रवृत्तियाँ, और पाँच से छः पॉइंट आपको लिखना है। पहला पॉइंट हम यहाँ पे देखिए आप, hindi sahitya के भक्ति काल में भक्ति की दो धाराएं प्रवाहित हुई, निर्गुण तथा सगुण। उसके बाद दूसरा पॉइंट में आपको लिखना है, निर्गुण संतों में भक्ति की अपेक्षा ज्ञान की प्रधानता है, जबकि सूफी कवियों में सूफी कवियों में प्रेम का अत्यधिक महत्व है, पर दोनों के यहाँ ईश्वर निर्गुण है। उसके बाद तीसरा पॉइंट, मध्यकालीन सगुण संप्रदाय वैष्णव धर्म से पोषण प्राप्त करता है। इस संप्रदाय की दोनों शाखाओं राम भक्ति धारा और कृष्ण भक्ति धारा में ईश्वर सगुण है। इन्होंने ज्ञान, कर्म और भक्ति में से भक्ति को ही अपने उपजीव्य के रूप में ग्रहण किया है। उसके बाद अगला पॉइंट आपको लिखना है, हिंदी के वैष्णव भक्त कवियों ने ज्ञान की अवहेलना तो नहीं की, पर उसे भक्ति जैसा समर्थ भी नहीं बताया। ज्ञान तारक तो है, पर वह कष्ट साध्य है और कृपाण की धार के समान है। इन भक्ति कवियों से पूर्व सिद्ध अपनी दुख साध्य गुह साधना पद्धति से जन सामान्य को बुरी तरह से विस्मित कर चुके थे।
और पांचवा एंड लास्ट पॉइंट आपको डालना है और लिखना है यहाँ पे, नाथपंथी अपने योग प्रणाली द्वारा लोक को चमत्कृत करने में अपने आप को कृत्य कृत्य मान रहे थे और इधर निर्गुणीय संतों की वाणी कर्मकांड का घोर तिरस्करण करती हुई परंपरा के प्रति अनास्था को जन्म दे रही थी। इन सगुण भक्त कवियों ने नवीन भाव क्रांति को जन्म दिया। रामानुज, रामानंद, वल्लभ और चैतन्य आदि इस भाव क्रांति के नेता बने। एक पॉइंट और मैं आपको बता देती हूँ, आप चाहे तो इसको लिख सकते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण है ये भी। सगुण संप्रदाय की पृष्ठभूमि में वैष्णव धर्म और शक्ति का समृद्धि साहित्य है। इस साहित्य के प्रमुख ग्रंथ हैं भगवत गीता, विष्णु और भागवत पुराण, पांचरात्र संहिताएं संहिताएं, नारद भक्ति सूत्र और शांडिल भक्ति सूत्र। इनके अतिरिक्त दक्षिण के आलवार भक्तों की रचनाएं भी वैष्णवों की अमूल्य निधि है। दक्षिण के आचार्य नाथ मुनि, यमुनाचार्य, रामानुज, निम्बार्क निम्बार्क, मध्वाचार्य तथा वल्लभाचार्य ने इस सगुण भक्ति धारा को निजी अनुभूतियों एवं शास्त्रीय दार्शनिकता से संबलित किया। इन आचार्यों ने सगुण भक्ति के उस रूप की प्रतिष्ठा की जिसमें मानव हृदय विश्राम भी पाता है और कलात्मक सौंदर्य से मुग्ध और तृप्त भी होता है। सगुण काव्य की कतिपय सामान्य विशेषता का उल्लेख निम्नत्व है। उसके बाद नीचे जा नहीं, आपको सिर्फ पांच पॉइंट यहाँ पे लिख देना होता है। और अगर आपको दोहा भी पता है तो दोहा भी आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए, पहला हेडिंग आपको डालना है नंबर एक लिख के, ईश्वर का सगुण रूप। इतना आपको इसलिए लिखना पड़ रहा है फ्रेंड क्योंकि ये ट्वेंटी मार्क्स का है, तो कम से कम छः पेज तो होना चाहिए, पाँच पेज मिनिमम जरूर होना चाहिए। तो यहाँ पे लिखना है, सगुण ईश्वर के जो भक्त हैं उनका मानना है कि उन हैं ये मूर्ति पूजा में विश्वास रखते हैं। इनका मानना है कि ईश्वर का रूप सगुण और निर्गुण दोनों हैं। इस पर चर अचर, मूर्त अमूर्त, वामन विराट, सगुण और निर्गुण दोनों हैं। सगुण भक्त ईश्वर के जन्म रूप पालन पर केंद्रित हैं। और अगर आपको इसका दोहा, एक दोहा याद है इससे संबंधित तो आप लिख सकते हैं। जैसे कि तुलसीदास जी का एक दोहा याद आता है कि अगुण अरूप अलख अजजोई, भगत प्रेम बस सगुन सोहोई। तो आप उस दोहा को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, जिससे देखने में ये और अधिक आकर्षित लगेगा, अट्रैक्टिव दिखेगा, तो आप लिख सकते हैं। और दूसरा हेडिंग आपको डालना है यहाँ पे अवतार भावना। ईश्वर जब कभी अवतार लेते हैं तो वो किसी रूप में आते हैं, किसी न किसी रूप में तो वो आते हैं। जैसे भगवान विष्णु के अवतार कृष्ण थे, भगवान विष्णु के ही एक अंशा अवतार भगवान राम थे। जो सगुण भक्त कवि हैं उनका मानना है कि ईश्वर का रूप सगुण है और ईश्वर अपने इच्छा अनुसार लीला के लिए किसी न किसी रूप में अवतार लेते हैं।
उसके बाद अगला हेडिंग आपको डालना है लीला रहस्य। जब भगवान अवतार लेते हैं तो उनका कोई ना कोई उद्देश्य होता है, उसी उद्देश्य से आते हैं। वे अपने उद्देश्य को लीला के द्वारा दिखाते हैं। जैसे राम भगवान का लीला उद्देश्य था, उन्होंने साधु संतों की रक्षा की, अपने भक्तों का उद्धार किया, धर्म की स्थापना की, रावण का नरसंहार किया। कृष्ण जी की लीला कंस के असुरों को मारा और गोकुल बहुत सारे लीलाएं की। गोकुल में जब हुए थे तो बहुत सारी लीलाएं जैसे कि आप देखे होंगे, और कंस का भी वध किया। उसके बाद आपको लिखना है रूपो उपासना। भगवान जो हैं वो हमेशा किसी न किसी रूप में आते हैं अपने भक्तों का उद्धार करने के लिए, और भक्त भगवान के उसी रूप की उपासना करते हैं। इसे ही हम क्या कहते हैं तो रूप उपासना कहते हैं। और लास्ट जो आपको हेडिंग डालना है वो लिखना है गुरु की महत्ता। साहित्य में जो गुरु हैं उन्हें ब्रह्म माना गया है। गुरु को ब्रह्म का अंश माना गया है। सगुण साहित्यकार ने गुरु को उच्चतम माना है। गुरु के बिना गुरु के बिना हर एक कार्य असंभव है और ज्ञान भी हमें गुरु के द्वारा प्राप्त होती है, इसलिए गुरु सर्वोपरि है, अर्थात गुरु का स्थान सबसे ऊपर है। और आप चाहें तो यहाँ पे एक दोहा लिख सकते हैं, हरि रूठे तो ठौर है, गुरु रूठे नहीं ठौर। और लास्ट में आप चाहते हैं तो एक निष्कर्ष भी लिख सकते हैं सगुण भक्ति धारा से संबंधित। तो इस तरीके से आप इस प्रश्न का आंसर लिख सकते हैं। अगर वीडियो आप लोग को इन्फॉर्मेटिव लगी होगी फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video.